22 तारीख को अभिषेक जल यात्रा होने जा रही है, उसका मुस्लिम समाज की तरफ से और 36 बिरादरी की तरफ से पूरा भव्य स्वागत होगा।
ये मुस्लिम समाज ने जो ये पहल करी है, बहुत अच्छी, मैं उसकी तारीफ करना चाहता हूँ। बहुत अच्छी बात है जाहिद भाई की, तौफीक जी ने।
हमारे साथ जाहिद हुसैन जी हैं जो mewat विकास मंच की जिम्मेदारी भी संभाल रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी से भी जुड़े हुए हैं। जाहिद जी, क्या तैयारी है स्वागत?
सबसे पहले तो मैं आपका स्वागत करता हूं कि आपने इस जो जल अभिषेक यात्रा को लेकर जो सवाल किया है, पहली दफ़ा जल अभिषेक यात्रा को लेकर mewat के जो सामाजिक संगठन है, चाहे वो mewat विकास मंच हो, चाहे mewat विकास सभा हो, क्योंकि सबकी अलग-अलग प्रतिक्रिया अखबारों के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से आ रही है। सभी लोग अपनी अपनी जगह स्वागत के लिए तैयार हैं। और मेरा मानना यह है कि mewat में भाईचारा पहले भी कायम था और आज भी कायम है और आगे भी कायम रहेगा। कुछ असामाजिक तत्व या मैं कहूँगा कुछ स्वार्थी लोग, चाहे वो अपनी राजनीतिक स्वार्थ रखते हों, चाहे कुछ और रखते हों, उन लोगों ने इस भाईचारे को खराब करने की जो पिछली बार कोशिश की थी, लेकिन mewat के लोगों ने उस बात को बहुत जल्दी कवर किया और भाईचारा को तुरंत कायम करके आज उसी जल अभिषेक यात्रा को लेकर mewat में जो स्वागत करने जा रहे हैं संगठन के लोग, मैं सभी का धन्यवाद करता हूं और उम्मीद करता हूं कि इसमें सब mewat के सभी जिम्मेदार लोग, चाहे सरपंच हैं, चेयरमैन हैं, पार्षद हैं, सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ कर भाग लेंगे।
हमारे साथ एक महिला भी हैं, भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई हैं। गोल्डी जी, महिलाएं कितनी तादाद में यात्रा का स्वागत करेंगी? फिरोजपुर झिरका भी ये यात्रा जाएगी, क्या कहेंगे?
नमस्कार जी, जैसे कि सबने बताया है कि भाई सारी सुरक्षा है, महिलाओं के लिए भी हमने फिरोजपुर झिरका में भी है, तो वहाँ तैयारी के लिए पूरी प्रबंध कर दी है और मतलब हजारों की तादाद में महिलाएं हैं जो जलाभिषेक करेंगी वहाँ आकर, फिरोजपुर में भी और नलड़ में भी है, हमारी टीम भी है जो पूरा उनके लिए स्वागत के लिए तैयारी है।
कितना उत्साह इस बार देखने को मिल रहा है और क्या इस बार भी कोई डर, कोई भय की स्थिति है?
नहीं जी, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई डर ऐसा कुछ नहीं है और पूरी सुरक्षा है जो हमारी भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ तो और भी टीमें हैं, पुलिसकर्मी भी है जो लगे हुए हैं, क्योंकि मैं खुद देख कर आई हूँ नलड़ जाके अभी कल परसों में, तो पूरी तैयारी अच्छी है। तो और महिलाओं में भी कोई ऐसा डर नहीं है, वो आएंगी पूरी।
हमारे साथ कुछ और भी व्यक्ति हैं, जिला पार्षद तौफीक हैं जो स्वागत के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। उनसे जानेंगे कि क्या व्यंजन उनके द्वारा मेहमानों के लिए परोसे जाएंगे।
अस्सलाम वालेकुम कासिम भाई, आपका सबसे पहले तो स्वागत है और धन्यवाद है। जो कल 22 तारीख को अभिषेक जल यात्रा होने जा रही है, उसका मुस्लिम समाज की तरफ से और 36 बिरादरी की तरफ से पूरा भव्य स्वागत होगा, जिसमें हम भी हैं और हमारे जाहिद चेयरमैन जी हैं, चाहे जान मोहम्मद जिला परिषद चेयरमैन हैं, सभी ने एक मन बना रखा है कि जो हमारे ऊपर पिछली बार एक mewat के ऊपर एक कलंक सा लगा था ये इस, इस यात्रा को लेकर, उसको हम जिस तरीके से हजारों साल से mewat का भाईचारा बना रहा है, इसी तरीके से mewat का भाईचारा रहेगा। कोई भी गलत टिप्पणी ना करे, क्योंकि ये बहुत बड़ी यात्रा है और हमें इनका स्वागत करना है। इंशाअल्लाह पूरी तरीके से स्वागत करेंगे।
सोनू नागपाल जी हैं, nuh शहर के नंबर, नंबरदार हैं, जिम्मेदार पद पर हैं, लगातार लोगों के बीच में रहते हैं। सोनू जी, किस तरह यात्रा को देखते हैं और क्या कहें?
यात्रा जो इस बार निकल रही जल अभिषेक यात्रा नल्हड़ से होकर जो फिरोजपुर झिरका जाएगी, उसके बाद अपना पुनाना पहुंचेगी। उसके लिए मुस्लिम समाज ने जो ये पहल करी है बहुत अच्छी, मैं उसकी तारीफ करना चाहता हूँ। बहुत अच्छी बात है जाहिद भाई की, तौफीक जी ने जो भी जगह जगह रुककर उनका स्वागत किया जाएगा, चाहे वो कावड़ यात्रा हो चाहे जलाभिषेक यात्रा हो, उसके लिए मुस्लिम समाज का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ जो उन्होंने पहल करी है। इस बार यात्रा बहुत अच्छी रहेगी और आने वाले वर्षों में भी जो यात्रा होगी वो भी बहुत अच्छी रहेगी। मुस्लिम समाज का मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ।
बीते साल Shobha yatra के दौरान जो nuh शहर में हिंसा हुई थी, जान और माल का भारी नुकसान हुआ था, इस बार उस दाग को धोने के लिए 36 बिरादरी के लोग एकजुट दिखाई दे रहे हैं। इस बार मुस्लिम समाज के लोग जलाभिषेक करने आने वाले मेहमानों का स्वागत करेंगे और उसके लिए पूरी तैयारियां चल रही हैं। कासिम खान, हरियाणा तक, nuh mewat.